Hello friend, welcome to the channel Solution. हमारे मेडिसिन फार्माकोलॉजी की सीरीज में आपका स्वागत है और आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक सबसे ज़्यादा बिकने वाले प्रोडक्ट के बारे में। और आज का हमारा ये प्रोडक्ट है Metsmall 500। Metsmall 500 एक ब्रांड नेम है जो कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसके अंदर मेटफॉर्मिन हाइड्रोक्लोराइड एक ड्रग के रूप में यूज़ किया गया है। मेटफॉर्मिन हाइड्रोक्लोराइड का जो फॉर्म ऑफ रिलीज है वह सस्टेन रिलीज टैबलेट, और जो 500 लिखा है इसका मतलब ये है कि इस ड्रग का कंसंट्रेशन 500 mg है, जो कि इंडियन फार्माकोपिया यानी कि आईपी के गाइडलाइन को फॉलो करके बनाया गया है। चलिए अब दो तीन चीज़ें समझते हुए चलते हैं ताकि आप इसकी फार्माकोलॉजी तक पहुंचने में आपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लिए रहे। सबसे पहला कि ये कौन सी कैटेगरी का ड्रग है, ये कौन सी क्लास को बिलोंग करता है। ये एक एंटी डायबिटिक ड्रग है। इसे आप ऐसा भी बोल सकते हो कि ये एंटी हाइपर ग्लाइसेमिक एजेंट का एग्जाम्पल है। चाहे आप हाई एंटी हाइपर ग्लाइसेमिक बोले या तो आप इसे हाइपोग्लाइसेमिक बोलिए या तो इसे आप ओरल Antidiabetic Drug बोलिए, तीनों का मतलब एक ही होता है। तो अब सवाल तो ये है कि ठीक है, समझ में आ गया कि ओरल है कि क्या है कैसा है, बट अब हमें ये तो कोई समझाए कि एंटी डायबिटिक ड्रग का क्या मतलब होता है। एंटी डायबिटिक ड्रग कहने का मतलब है ऐसा ड्रग जो डायबिटिक के कंडीशन को ठीक करने में मदद करता है। तो क्वेश्चन अगेन उठता है, अगर आप बार बार क्वेश्चन करते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है। ना क्वेश्चन ये उठता है कि diabetes है क्या, डायबिटिक कंडीशन हम किसे कहते हैं। डायबिटिक एक ऐसा कंडीशन है जहां पे आपके ब्लड में जो ग्लूकोज का लेवल है वो पहले की तुलना में ज़्यादा हो जाता है। तो ये अगर आपका ब्लड है और ये ब्लड अपने साथ आपको एनर्जी देने के लिए ये ग्लूकोज को लेकर जा रहा है, तो इसका ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा होने लगता है नॉर्मल वैल्यू से। तो ये भी सवाल उठने लायक है कि भाई हमको पता है कि ग्लूकोज हमारे शरीर को एनर्जी देता है। जब हम कुछ खेलते कूदते हैं, थक जाते हैं, तो हम बहुत अधिक मात्रा में ग्लूकोज पी लेते हैं जिससे एनर्जी आ जाती है। तो जब ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा है तो हमें एनर्जी ज़्यादा क्यों नहीं मिलती, बल्कि ये तो अच्छा होना चाहिए हमारे लिए, ये प्रॉब्लमेटिक क्यों हो रहा है? सवाल लाजमी है, स्वाभाविक है, जिज्ञासा बस है। लेकिन आपको जवाब दे दूं कि आपको अगर भूख लग रही है, मान लेते हैं कि ये कोई व्यक्ति यहाँ पे भूखा खड़ा हुआ है और दूसरा व्यक्ति यहाँ पे अपने हाथ में बहुत सारे फ्रूट्स को या फिर कोई दूसरे खाने पीने की चीज़ों को लेकर रखा हुआ है, तो क्या ऐसे कंडीशन में, समझिएगा कंडीशन को, ये व्यक्ति खड़ा है और दूसरा व्यक्ति सब कुछ खाने पीने का सामान लेकर के बैठा हुआ है, तो क्या ऐसे कंडीशन में इस व्यक्ति की भूख मिट जाएगी? जरा ध्यान से देखिए, आपका जवाब होगा नहीं, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जब तक ये व्यक्ति, सेकंड वाला व्यक्ति अपने हाथ में जो फूड है ये इसे ट्रांसफ़र नहीं करता और जब ये इसे खा नहीं लेता तब तक इसकी भूख नहीं मिटेगी और इसके पास कितना भी अधिक खाना हो इसका इस व्यक्ति के रेस्पेक्ट में कोई भी मतलब नहीं है, यूजलेस है। तो बिल्कुल यही तो कॉन्सेप्ट है। हमारे ब्लड में कितना ग्लूकोज प्रेजेंट है इसका ये मतलब नहीं कि इससे हमको उतनी ही एनर्जी मिलेगी। एक्चुअली में ये अगर मेरा ब्लड वेसल है जिसमें से ब्लड मूव कर रहे हैं, जिस ब्लड में ग्लूकोज रखे हुए हैं या कोई और अदर न्यूट्रिएंट रखे हुए हैं, तो जब तक ये ग्लूकोज या ये न्यूट्रिएंट अपने रेस्पेक्टिव सेल तक नहीं पहुंचता, ये सेल है, जब तक सेल तक नहीं पहुंचता, सेल अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी नहीं कर लेती, तब तक हमारे लिए एनर्जी या कोई दूसरा जो काम की चीज़ है वो नहीं बन जाता, तब तक इसका कोई मतलब नहीं है। बल्कि दिक्कत यह है कि यहाँ पे अधिक मात्रा में ग्लूकोज रह गया, जाम हो गया, जिससे इसको ग्लूकोज नहीं मिल पा रहा है और इसको यहाँ से ग्लूकोज नहीं मिल पा रहा है। उनको ऐसा समझ लीजिए कि इस व्यक्ति ने बहुत सारा खाना अपने पास डंप करके रख लिया है, तो इसके कारण से बहुतों लोगों भूखे प्यासे रह गए हैं, क्योंकि इन सब का खाना तो अकेले इसने पकड़ लिया है, जाने नहीं दे रहा। तो यहाँ पे कोई एक व्यक्ति आता है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना हीरो अपना, वो आता है, यहाँ के खाने को पकड़ता है, यहाँ दे देता है, इसके खाने को लेता है, इसको दे देता है, इसको लेकर के इसको देता है, तब फिर ये इनकी भूख मिटती है। तो ये जो ट्रांसफ़र हो रहा है वो इस व्यक्ति की वजह से हो रहा है, एंग्री यंग मैन की तरह हो रहा है। वैसा यहाँ पे देखिए जो ब्लड में हमारा ग्लूकोज प्रेजेंट है, ये ग्लूकोज ऐसे ही सेल तक नहीं पहुंचता, बल्कि इन दोनों के बीच में इंसुलिन एक मीडिएटर का काम करता है, एक हीरो का काम करता है, और ये इंसुलिन ब्लड में प्रेजेंट ग्लूकोज को ट्रांसफर करके सेल तक पहुंचाता है, जहां पे सेल इसको यूज करके अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी के द्वारा एनर्जी प्रोड्यूस करता है और हमारा शरीर एनर्जी बना करके उसको दूसरे काम को करने के लिए यूज करता है। तो यहाँ पे इंसुलिन की बहुत इंपॉर्टेंट रोल आपको समझ में आ गई होगी अभी तक, यहाँ तक। तो अब समझ में आ गया कि diabetes क्या होता है। Diabetes का मतलब ऐसा है कि एक ऐसा कंडीशन जहां पे हमारे ब्लड में ग्लूकोज का लेवल नॉर्मल लेवल से अधिक हो रहा हो। तो क्या ग्लूकोज का लेवल अधिक होना ही एकमात्र कारण है? नहीं, ऐसा भी नहीं है। अगर आपके ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ऑप्टिमम है, जितना होना चाहिए उतना है, तो भी इसे diabetes हो सकती है। इसके अलग-अलग कारण हो सकते हैं। मुख्य कारण तो यह है कि ग्लूकोज के रेस्पेक्ट में इंसुलिन की सेंसिटिविटी कमज़ोर हो गई हो, या तो इंसुलिन का रेजिस्टेंस डेवलप हो गया हो, या फिर आपको टाइप वन diabetes हो गया हो जहां पे इंसुलिन बिल्कुल भी नहीं बन रहा हो। तो ये टाइप वन नया शब्द सुनने को मिला आपको। क्या है ये टाइप वन? क्या टाइप वन के बाद type टू भी होता है या और कुछ भी होते हैं? चलिए मैं आपको यहाँ पे आंसर देता हूँ। अगर मैं इस diabetes को, जिसको हम लोग diabetes mellitus बोले तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि diabetes इंसिपिडस एक अलग केस आ जाता है, क्लैरिफाई करना आवश्यक है। इसके दो मेन टाइप होते हैं, पहला होता है टाइप वन और दूसरा होता है type टू। टाइप वन का दूसरा नाम है इंसुलिन डिपेंडेंट। यहाँ पे जो मैं आई लिख रहा हूँ उसको समझ लीजिए इंसुलिन डिपेंडेंट, और जो यहाँ पे मैं दूसरा लिख रहा हूँ इंसुलिन नॉन डिपेंडेंट या फिर नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट, जैसा अलग-अलग बुक में लिखा रहता है। तो इसका क्या मतलब है? सिंपल सा लॉजिक है कि अगर कोई diabetes का पेशेंट या डायबिटिक के कंडीशन में व्यक्ति को सर्वाइव करने के लिए, ग्लूकोज को अपटेक करने के लिए पूरी तरह से इंसुलिन पे डिपेंड रहना पड़ेगा। डिपेंड मतलब उसके ऊपर निर्भर रहना।
अधीन रहना, तो वो कहलाएगा type one insulin dependent. लेकिन अगर उस व्यक्ति का इंसुलिन डिपेंडेंट नहीं है, नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट या इंसुलिन नॉन डिपेंडेंट है, इसका मतलब यह है कि उसकी बॉडी ग्लूकोज को यूज़ करने के लिए इंसुलिन के ऊपर डिपेंड नहीं है, वो अभी भी अपने द्वारा बनाए गए इंसुलिन का यूज़ कर रही है, तो वो type टू कहलाता है। तो देखिए इन दोनों में क्या एक और डिफरेंस है। ये हमारा पेनक्रियास है, अगर मान लें कि ये हमारा पेनक्रियास है जिसका काम है इंसुलिन बनाना। पेनक्रियास का दो काम होता है, इसे आप बोलते हो एंडोक्राइन ग्लैंड भी है और एक्सोक्राइन भी है। पेनक्रियाटिक जूस भी सिक्रीट करता है, डाइजेशन में काम आता है, एज ए इंसुलिन ये आपके लिए एंडोक्राइन ग्लैंड का काम करता है। तो अगर ये पेनक्रियास जो कि इंसुलिन बना रहा है वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाए, ना रहे पेनक्रियास, ना बने इंसुलिन, तब के केस में आप डिपेंड करोगे टोटली बाहर के सोर्स ऑफ इंसुलिन पे, वो कहलाता है type वन इंसुलिन डिपेंडेंट। जबकि अगर इंसुलिन ये बनाने का जो काम है पेनक्रियास का, वो मान लेते हैं कि शुरू में एक नॉर्मल व्यक्ति के रेस्पेक्ट में हंड्रेड परसेंट है, ये हंड्रेड परसेंट इंसुलिन बना रहा है, तब हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इन केस किसी भी कारण से ये आपका जो पेनक्रियास है वो हंड्रेड परसेंट ना बना करके सपोज सिक्सटी परसेंट बनाता है, तो हम चालीस परसेंट डेफिशिएंट में चले गए। तो कुछ ऐसा करते हैं जिससे इस इंसुलिन के सिक्रेशन को हम वापस से सिक्सटी में जो माइनस फोर्टी हुआ है इसको प्लस फोर्टी करके वापस से हंड्रेड रिस्टोर पे कर दें, जो कि नॉर्मल वैल्यू है। तो ऐसी कैटेगरी को जहाँ पे इंसुलिन पूरी तरह से बंद नहीं हुआ, पूरी तरह से जीरो नहीं हुआ, हाँ डेफिशिएंट पे जरूर आ गया, इसे इंसुलिन नॉन डिपेंडेंट या फिर type two diabetes mellitus कहते हैं। तो ये इंसुलिन का कारण हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ और आप अपने ड्रग के साइड पे देखिएगा, ये सस्टेन रिलीज लिखा हुआ है। तो सस्टेन रिलीज का क्या मतलब है? सस्टेन मतलब अगर आप सस्टेन को समझना चाहते हैं तो पहले नॉर्मल को समझ लीजिए। नॉर्मल मतलब ये हुआ कि आपने एक अगरबत्ती जलाई या एक स्प्रे मारा या कोई रूम फ्रेशनर रखा, फट से उड़ के खत्म हो गया खुशबू उसकी, तो जो भी टाइम रहा होगा एक मिनट आधा मिनट उसमें खत्म हो गया। जबकि सस्टेन का मतलब ये होता है कि आपने रखा है रूम पे, वो धीरे से स्प्रे मारेगा, थोड़ी टाइम बाद थोड़ा सा और धीरे से स्प्रे मारेगा, फिर थोड़ा सा और धीरे मारेगा, तो धीरे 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 करते ये जो लंबा समय है वो खींच के लेके जाएगा। खींच के लेके जाना मतलब ही सस्टेन करना होता है, तो उसे वो लेके जाएगा, यही कहलाता है सस्टेन रिलीज टैबलेट। अब हम देख लेते हैं इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। कंसंट्रेशन तो देख ही लिया, मेटफॉर्मिन हाइड्रोक्लोराइड इंडियन फार्माकोपिया के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली कितना हो गया, पाँच सौ एम जी हो गया। तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है और ये कौन से कैटेगरी को बिलोंग करता है? हमारा जो मेटफॉर्मिन है वो बाइगुआनाइड कैटेगरी को बिलोंग करता है। इसको थोड़ा सा आपकी इजाज़त हो तो मैं यहाँ पे मिटा दूं उसको। तो मेटफॉर्मिन किस कैटेगरी को बिलोंग किया? बाइगुआनाइड एंटी हाइपरग्लाइसेमिक ड्रग का ये एग्जाम्पल है। अब इसके काम करने के तरीके बड़े अनोखे हैं और अपने आप में ये बड़ा स्टार है, सुपर स्टार है बोलूँ तो गलत नहीं होगा। ये जो बाइगुआनाइड हम दे रहे हैं, मेटफॉर्मिन देख रहे हैं, इसको हम कंबाइन करते हैं, कंजुगेट करते हैं आपके डाइट के साथ और एक्सरसाइज के साथ। मतलब डाइट आपका चेंज करेंगे, हेल्दी डाइट पे आपको लेके जाएंगे, स्लाइटली से मॉडरेट, फिर आपके इस कंट्रोल के अकॉर्डिंगली एक्सरसाइज कराएंगे। तो ये जो मेटफॉर्मिन है डाइट और एक्सरसाइज के साथ मिल करके आपके बढ़े हुए ग्लूकोज के लेवल को डाउन करने में मदद करता है, कॉन्जुगेट करता है आपके डाइट और एक्सरसाइज के साथ में। इसका एक महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि ये हाइपोग्लाइसेमिक कंडीशन कॉज नहीं करता। ये हाइपोग्लाइसेमिक नहीं करता, इसका मतलब क्या है, ये आपके ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को बहुत ज़्यादा डाउन नहीं करता, जो कि दूसरे Antidiabetic ड्रग के साइड इफेक्ट होते हैं। ये इंसुलिन सेंसिटाइजर होता है, इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाता है। What does it mean by sensitivity? देखिए, सेंसिटिविटी का मतलब यह है कि वो कितना उसको सेंस कर पा रहा है। आपका टच स्क्रीन या फिर आपके मोबाइल में जो सेंसर लगा है फिंगरप्रिंट का, उसको देखिए। नया नया मोबाइल है, हाथ बहुत साफ सुथरा है, चकाचक से आपने हाथ धोया हुआ है, तो जैसे ही आप उसको हल्का सा टच करते हो तो सेंसिटिविटी बहुत अच्छी होने की वजह से फट से आपका स्क्रीन अनलॉक हो जाता है। होता है कि नहीं होता है? आपको याद आ रहा होगा जो मैं कह रहा हूँ इस चीज़ हकीकत में। ये तो नए नए हैं इसलिए इसकी सेंसिटिविटी कैसी भी ज़बरदस्त सेंसिटिविटी हुई, छुआ नहीं कि स्क्रीन अनलॉक हो गया। अब केस नंबर दो, बहुत पुराना हो गया है, थोड़ा ऑयली हो गया है, ग्रीसी हो गया है, आपका हाथ में थोड़ा सा तेल वेल लग गया हो या फिर हाथ थोड़ी गंदगी हो, अब आप टच स्क्रीन को छुइए, आपका स्क्रीन बोलता है could not recognise, आपको रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा। हाथ धोते हैं, साफ करते हैं, दोनों में कॉलिन से स्प्रे मारते हैं हल्का हल्का या फिर एथेनॉल से वाइप करते हैं, तो स्क्रीन अब आपका एक्सेप्ट करती है और अनलॉक करती है। तो दोनों केस में एग्जांपल क्या हुआ, समझ में आया आपको एग्जांपल? पहली सेंसिटिविटी बहुत अच्छी थी, दूसरी में सेंसिटिविटी अकॉर्डिंगली पहले के कंपेरेटिवली में डाउन हो गई। तो जब इंसुलिन का रिसेप्टर, पूरा खेल हमारा रिसेप्टर पे ही तो होता है, ये अगर मैं मान के चलूँ कि इंसुलिन का रिसेप्टर है, ये इंसुलिन है, इंसुलिन पहले आकर के इस पर बाइंड हो रही थी, इसका जो सेंसिटिविटी था बहुत अच्छा था, अच्छा काम कर रहा था, लेकिन जब ये इंसुलिन की सेंसिटिविटी डाउन होगी तो ये अपने रेस्पेक्टिव रिसेप्टर पे बाइंड नहीं हो पाएगा या अच्छे से एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा, इसको रिजेक्ट करने लगेंगे, तब इसकी सेंसिटिविटी डाउन हो जाएगी। तो हमारा जो मेटफॉर्मिन है इसी की सेंसिटिविटी को बढ़ाने का काम करता है। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बाकी से अलग है क्योंकि मैंने बताया कि हाइपोग्लाइसीमिया कॉज नहीं करता। तो क्या है इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन? इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ये है कि ये हिपैटिक ग्लूकोज प्रोडक्शन को कम करता है। हिपैटिक ग्लूकोज प्रोडक्शन को कम करता है, इसका क्या मतलब हुआ? थोड़ा सा और मुझे जगह चाहिए तो इसको अपन मिटा देते हैं। Hepatic glucose production does, what does it mean? ये हमारा लीवर है। लीवर क्या काम करता है आपको पता है, लीवर एक महत्वपूर्ण मेटाबॉलिक साइट है। जब कभी भी हम कोई फूड कंज्यूम करते हैं, जब हम खाना खाते हैं, जब हमको डिफिशियंसी कुछ नहीं होती, सफिशिएंट मात्रा में लेते हैं, तो ये फ्लूड का, फूड का ग्लूकोज आपके लीवर में ग्लाइकोजन के फॉर्म में कन्वर्ट होता रहता है। और जब हमको खाना की कमी हो जाती है, हम भूखे रहते हैं, किसी कारण से खाना नहीं मिल पाता, चाहे उपवास रहते हैं या फिर डाइट कर रहे होते हैं या फिर हम अपने डाइट को मेंटेन करना चाहते हैं तो यही ग्लाइकोजन टूट टूट को ग्लूकोज के रूप में बदलता रहता है और फिर आपकी बॉडी को एनर्जी देता है। तो आपकी बॉडी खुद किसी केस में ग्लूकोज डेवलप कर रही हो और आप भूखे ना हो और आपका लीवर ऑलरेडी ग्लूकोज को और दे रहा हो तो पहले का ग्लूकोज अलग और ये लिबरेट होने वाला ग्लूकोज अलग तो इससे ग्लूकोज का लेवल तो ज़्यादा हो ही जाएगा। तो अलग अलग तरीके से आने वाले ग्लूकोज आपके ग्लूकोज के लेवल को बढ़ा रहे हैं और आपको डायबिटिक कंडीशन से और परेशान कर रहे हैं। तो ये आपके इसी ग्लूकोज के टूट, ग्लूकोज के बनने के प्रोसेस को कम करता है लीवर से। साथ साथ ये इंटेस्टाइनल साइड से ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को भी कम करता है। मतलब ये मान लेते हैं कि ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन है और ये हमने किसी व्यक्ति ने कोई भी फूड कंज्यूम किया है जिसमें ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा है तो ये ग्लूकोज आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में आ गया। तो आपको पता है ग्लूकोज का या किसी न्यूट्रिएंट का एब्जॉर्प्शन तो स्मॉल इंटेस्टाइन से ही होता है। तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन से आपके ब्लड में ग्लूकोज शिफ्ट करेगा, मूव करेगा। तो इस तरीके से ब्लड में जब ये ग्लूकोज एब्जॉर्ब होते जाएंगे तो ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कैसा होता जाएगा, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ता जाएगा, इससे भी प्रॉब्लम होगी। तो ये क्या करता है, ये इंटेस्टाइन से ब्लड में ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को रोकता है, कुछ इस तरीके से ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को नहीं होने देता, जिसके कारण से फिर ये ग्लूकोज आपके ब्लड में ज़्यादा नहीं आ पाता। दूसरा इसका मैकेनिज्म एक्शन ये भी है कि ये पेरीफेरी पार्ट में ग्लूकोज के अपटेक और यूटिलाइजेशन को बढ़ा देता है। मतलब आसपास के इलाके में, आसपास के सेल्स में ये ग्लूकोज के अपटेक को बढ़ा देगा। तो अगर ग्लूकोज अधिक मात्रा में है तो अधिक मात्रा में ग्लूकोज को यूज़ करवा लेगा, जिससे ग्लूकोज ज़्यादा जो बाहर थे अनयूज कंडीशन में थे वो यूज़ कंडीशन में हो जाएंगे। मान लीजिए कि आपके पास कोई चीज़ बहुत ज़्यादा है जिसको रखने में आपको बहुत परेशानी हो रही है और आप उसको कहीं भी हटाना चाहते हो। सपोज मान लेते हैं कि आपके घर में पंद्रह बीस ठो ऐसे कुछ कपड़े रखे हुए हैं जो किसी काम के नहीं है, आपके लिए तो फिलहाल कोई काम के नहीं है, तो आप चाहते हो क्या करूं, पर कोई आके सामने से आपको मांग ले कि सर मेरे को कपड़े की ज़रूरत है, क्या मुझे आप दे देंगे, तो आपके लिए तो ये मन मांगी मुराद पूरी हो गई। आप उसको दे दोगे तो आपके यहाँ जो ज़्यादा थी, एक्सेस थी, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो कई बार ऐसा होता है ना कि बड़े लोगों का जो पैसे वाले होते हैं उनका कचरा छोटे लोगों के लिए काम का चीज़ और छोटे लोगों के लिए कचरा छोटे वालों के और छोटे वालों के लिए काम का चीज़ होता है। एक कई बार वीडियो भी फ्लो हुआ है फेसबुक में। तो ऐसे ही केसेस में हम समझ सकते हैं कि ग्लूकोज के अपटेक को पेरीफेरी में इंक्रीज करता है, ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन को इंटेस्टाइनल पार्ट में डिक्रीज करता है, लीवर से ग्लूकोज के टूटने को, ग्लूकोज के बनने के प्रोसेस को कम करता है। इस तरीके से हमारा मेटफॉर्मिन काम करता है। और मेटफॉर्मिन सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाने वाला ड्रग इसलिए है क्योंकि ये हाइपोग्लाइसेमिक कंडीशन नहीं कॉज करता, बहुत अधिक मात्रा में डिप्लेशन ऑफ ग्लूकोज नहीं करता, जिससे व्यक्ति को ज़्यादा परेशानी भी नहीं होती। उम्मीद करूंगा कि आपको आज का जो टॉपिक और एक्सप्लेनेशन है समझ में आया होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे तो मेरे लिए अच्छा होगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा और आगे वीडियो लेकर के आते रहूँगा। Thank you so much for watching इस वीडियो। नमस्कार, टेक केयर।